नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूरे विश्व में बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है और मनाया भी क्यों ना जाए, योग ही एकमात्र ऐसी विद्या है जिसके द्वारा हम अपने शरीर को पूर्णतया स्वस्थ रख सकते हैं। अगर हम अपने देश की बात करें तो योग हमारे ही देश की प्राचीन विधि है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर देश भर में कार्यक्रम आयोजित किए गए। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में रेजीडेंसी में योग दिवस का आयोजन किया गया, जिसमें बड़ी संख्या में युवा वर्ग ने हिस्सा लिया। इस दौरान हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने युवा वर्ग से बात करके योग पर उनकी राय जानी।
आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है और यहाँ पर हम सब खड़े हैं रेजिडेंसी में, जहाँ पर लोग योग करने आए हैं और बड़े ही सौहार्द और बड़े उत्साह के साथ यहाँ पर योग दिवस मनाया गया है। बड़ी बात है क्योंकि यहाँ पर जिस तरह से लोग योग के प्रति आशान्वित हो रहे हैं, उम्मीद रख रहे हैं, उत्साह जगा रहे हैं, वो यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बात है। हमारे साथ कुछ योग के गुरु हैं, उनसे बात करेंगे और कुछ यहाँ पर विद्यार्थी भी जो लगातार योग सीखते रहते हैं, क्या कहेंगे योग के बारे में?
सर नमस्ते, मेरा नाम अर्चना वर्मा है। मैं लखनऊ यूनिवर्सिटी से योग एंड फैकल्टी फैकल्टी से डबल मास्टर कर रही हूँ। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि ये जो इंटरनेशनल योग दिवस मनाया जा रहा है, ये केवल एक दिन ही मनाया जा रहा है साल में, लेकिन हम लोगों को डेली ही अपने लिए और अपनी हेल्थ के लिए योग करना चाहिए। और आज हमने देखा कि बहुत ही लोग, सभी लोग जो है बहुत ही एक्साइटेड थे योग के प्रति, बहुत अच्छे से और बहुत ही सकारात्मक नज़रिए से हमने देखा, पॉजिटिव वे में वो लोग योग कर रहे थे और बहुत खुश हो रहे थे। और मुझे लग रहा है कि लोग बहुत ही अवेयर हो रहे हैं अपने स्वास्थ्य के प्रति और day to day daily life में वो लोग यूज़ कर रहे हैं, मतलब योगा को अपना रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है।
आप योग गुरु, आपको नहीं लगता कि योग सप्ताह मनाते हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस एक दिन मनाते हैं, पर योग को बढ़ावा देने के लिए ऐसी व्यवस्था होना चाहिए कि लोग रोज योग करें?
हाँ।
क्योंकि यहाँ पर आज गैदरिंग है, आज लोग भीड़ है, पर आपको नहीं लगता है कि जितने लोग यहाँ पर आए थे सारे लोग ही योग करते होंगे?
बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल।
उनको यहाँ पर उत्साह बढ़ाने के लिए, उनको रूटीन में योग को लाने के लिए क्या करना चाहिए?
रूटीन में। जी सर, बहुत ज़रूरी है कि योग को हम अपनी डेली लाइफ में रूटीन में अपनाएं। हम लोग डेली कम से कम हाफ एन आवर या एक घंटा अपने आप को दें, अपने हेल्थ के लिए निकालें, क्योंकि योग केवल हमें शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं करता, वो हमें मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से, सभी चारों तरीके से हमें मतलब हेल्थ हेल्थ को हमारी अच्छी इम्प्रूव करता है। तो हमें योग को अपनाना चाहिए और यही कहना चाहेंगे कि जितना हो सके सब सब लोग अपने हेल्थ के प्रति जागरूक हों और समाज में जैसे बच्चे हैं, स्कूलों में भी योग को बढ़ावा देना चाहिए। स्कूल छोटे लेवल से मतलब बढ़ावा देना चाहिए सरकार को, गवर्नमेंट को, कि स्कूल में भी योग डेली मतलब किया जाए, बच्चे करें। तो इससे क्या है कि आजकल के जो नैतिकता जो सबसे बड़ी चीज़ है योग में कि वो नैतिकता को डेवलप करती है, तो उसका बहुत ही ज़रूरी मतलब मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी वो है।
क्या बोलेंगी, कब से योग कर रही हैं?
<laughs> मुझे एक करीब 5 साल हो गया योग करते हुए।
पाँच साल हो गए हैं।
जी, बहुत अच्छा लगता है।
कैसा लगता है?
अ, मैंने जब स्टार्ट किया था तो मुझे ये एक्सरसाइज़ जैसा ही लगता था बट एक्चुअल में जब आप योग करेंगे, तो आपको अनुभव होगा कि ये आपको फिज़िकली नहीं मेंटली भी फिट रखता है। जब आप योग करना शुरू करते हैं, तो धीरे-धीरे आप ये महसूस करते हैं कि आप मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा स्वस्थ होते जा रहे हैं, जो कि आज के समय में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि लोग मेंटली आजकल बहुत ज़्यादा सिक होते जा रहे हैं, उनको डिप्रेशन होता है और वो सो नहीं पाते हैं, नींद नहीं आने की समस्या होती है लोगों को, इसमें बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है योग से लोगों को।
क्या बोलेंगी?
मेरा नाम नेहा मिश्रा है।
हम्म,
मैं योग से जुड़ी हुई हूँ काफ़ी समय से। मैं ये कहना चाहूँगी स्टार्टिंग से ही बच्चों को डेवलप करनी चाहिए ये हैबिट कि हम योग करें। योग अगर स्टार्टिंग से ही बच्चों को छोटे छोटे बच्चों को सिखाया जाएगा तो आगे चल के वो कभी भी भूलेंगे नहीं और वो अपनी रूटीन लाइफ में उसको ले सकेंगे। रेगुलर वो कहेंगे कि नहीं हम तो स्टार्टिंग से ही कर रहे हैं तो हम अपना अडॉप्ट कर सकें योग को।
बिल्कुल, उनकी एक आदत में आना चाहिए कि योग हमारी आदत में आ जाए, हम जो है उसको एक रूटीन लाइफ में उसको जी सकें, अपनी जीवन शैली का एक हिस्सा होना चाहिए हम योग।
Thank you.
तो।
क्या बोलेंगी?
My name is Smriti Ojha.
Ji,
Yoga should be part of life. Yoga is an art of living. Art of living. So we should not think it's just a posture or pranayam. We should live yoga. Yoga should be done daily or basis. We should live yoga. That's all. Yoga is an art of living. Thank you.
कुछ और सा-, साथी भी हैं, हालांकि वीडियो बना रहे हैं, उनकी राय भी ले लेता हूँ। क्या वीडियो बन गया है, क्या बोलेंगे योगा पर?
नमस्ते, मेरा नाम सुमन कुशवाहा है।
हम्म,
अ, मैं एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट हूँ और as a developer I would like to you know grow my career towards that.
जी, Hmm.
But uh, if we talk about the yoga, so as we know, uh, 21st June is uh, celebrating as a International Yoga Day, and this is the 10th uh, Yoga Day which we are celebrating. So मैं यही कहना चाहूँगी कि हम सभी को एटलीस्ट सुबह सुबह या जब भी हमें समय मिलता है, थोड़ा समय हमें देना चाहिए खुद को और हमें दूसरों को भी इसके लिए मोटिवेट करना चाहिए ताकि हमारा mental, physical, you know all rounder सब कुछ अच्छा रहे, फिट।
एक दिन योग दिवस मनाते हैं, सप्ताह भर योग सप्ताह मना लेते हैं, पर अगर वास्तव में देखा जाए तो योग की जननी हमारा देश है, हमारा bharat है। इस योग को आगे बढ़ाने का आपको लगता है कि यहाँ पर बहुत बड़े बड़े क्रांतिकारी कदम उठाने पड़ेंगे?
क्रांतिकारी कदम उठाने पड़ेंगे।
जी
अगर देखा जाए तो ये उठ चुका है ऑलरेडी।
अच्छा,
<laughs> दस टेंथ दस साल लगभग हो गए हैं।
जी
और अब हम देख रहे हैं कि पहले लोगों के लोगों का विचार, सोच योग की तरफ नहीं था। वो योग के बारे में बहुत कम जानते थे। अगर वो जानते भी थे तो वो ये जानते थे कि अ, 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 क्या कहते हैं अ, आचार्य, ऋषि मुनि, ये सारे लोग ही प्राचीन काल में योगा करते थे।
या
And they don't know like this is a part of our life. Without this this you know we can't survive as we are seeing nowadays. अभी देख रहे हैं कि कितनी गर्मी हो गई है, पेड़ कटते जा रहे हैं, <laughs> सांस नहीं आ रही है लोगों को, <laughs> मेंटली वो डिस्टर्ब होते जा रहे हैं।
जी जी
मतलब किसी ना किसी तरह हम देख रहे हैं कि हम एक you know कुछ बीमारियां हैं वो अपने आप ही हो जा रही हैं लोगों को।
जी
तो इन सभी से बचने का एक ही तरीका है जो कि हमें प्राचीन काल से ही गुरु लोग, ऋषि लोग बताते आ रहे हैं, लेकिन हमने कभी ध्यान नहीं दिया। तो अंतर्राष्ट्रीय योगा डे के you know शुरुआत होने से हम सभी को इसके बारे में पता चल रहा है, लोग जान रहे हैं। अब आप देखेंगे तो इंटरनेशनल लेवल पे लोग मना रहे हैं, हर किसी को पता है।
बिल्कुल। शुरुआत भारत की पर मना पूरा विश्व रहा है, बड़ा दिवस है, योग दिवस है, क्या बोलेंगे?
मैं ये बोलना चाहूँगा कि हम लोगों को जो योग है, हम लोग को ज़रूरत है कि हम लोग जो हम ऋषियों द्वारा हम लोग को योग की पद्धति प्राप्त हुई, उसको अपने जीवन में आत्मसात करने की ज़रूरत है। आजकल हम लोग ये देख रहे हैं कि योग पर कहते हैं लोग अलग अलग चीज़ें कर रहे हैं, योग को योग ना रख करके उसको दिखावा ज़्यादा कर रहे हैं। तो योग दिखावे का लिए नहीं है, योग स्वयं को जानने के लिए है।
एग्जैक्टली
तो योग करना ज़रूरी है और अपने लिए करना ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप खुद स्वस्थ होंगे तब आप दूसरे को कर पाएंगे, ठीक है। तो बस मैं इतना कहना चाहता हूँ।
तो यहाँ पर हमें लोगों की जान जानी, क्या क- लोगों ने कहा है योग के बारे में बताया कि योग कैसे किया जाता है, योग कितने सालों से कर रहा है। पर सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि योग यहाँ पर कब किया जाता है। योग रोज किया जाता है। केवल एक बार योग सप्ताह मनाने से और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने से यहाँ पर काम नहीं चलने वाला है। योग ऐसी प्रक्रिया है जिसको नियमित करना पड़ेगा और नियमित प्रक्रिया करने के लिए सरकार को कुछ ऐसे कदम उठाने पड़ेंगे कि जो योग विद्या है, जो हमारी प्राचीन योग विद्या है, इसको स्कूल स्कूल में पहुंचाया जा सके, बच्चों को सिखाया जा सके, नौनिहालों को सिखाया जा सके, जिससे कि वो अपने बचपन से लेकर जवानी तक जब भी आए तब उनके शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रहें, योग को जाने, बेहतरी को जाने। और जो हमारा देश है, जो विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, जिसके युवा आधार है, उन युवाओं को आगे बढ़ाने के लिए, योग को आगे बढ़ाने के लिए इस तरह के तमाम कार्यक्रम होते रहेंगे। पर यहाँ पर ज़रूरत है नियमित योग अभ्यास की, योग की, जो कि हमारे देश को सशक्त बनाएगा, मजबूत बनाएगा और मानसिक रूप से विकास में मजबूती प्रदान करेगा। कैमरा पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, Cnews Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.